क्लास 8 का चाप्टर स्क्वेर एंड स्क्वेर रूट्स अब आगे चलते हैं फॉर्स एक्सराइज हमारे लास्ट फ्रियों में खतम हो गई थी अब आगे चलेंगे कि नेक्सराइस के लिए कुछ कॉणसेट देखेंगे अभी के लिए मैं कहाँ मेरे पास एक कोश्ट्न दिया हुए कोश्ट्न क्या रहे हैं ? कोश्ट्न क्या रहे है ? Find the square of the following numbers, following numbers का square बनाइब तॉक्राणी है मुझे निकाल रहा है, square 26 का, मैंने कर दिया, 26 into 26, मेरे पाइस आ गया, 676, but what if, इस question में मैं आपके लिए clause आग कर तू, clause क्या होगा, clause होगा, find the square, square ही निकाल ले हैं, but without multiplication, actual multiplication नहीं करनी, उसके बिना निकाल ले, अब same number लेते हैं, 26, इसका square निकाल ले, so 26 whole to the power 2, मुझे हम multiplication नहीं करनी, तो कैसे करूँगा, अब क्या मैं 26 को लिख सकता हूँ, as 20 plus 6 whole square, चाहे 26 लिखू, चाहे 20 plus 6 लिखू, कोई फरक नहीं है, जैसे 18 को मैं 10 plus 18 लिखू, या सिर्फ 18 लिखू, या 9 plus 9 लिखू, कोई फरक नहीं है, को मैं लिख दिया, 20 plus 6 whole square, अभी whole square का क्या मतलब है, whole square का मतलब है, that ये चीज, अपने आप से ही, एक और बार multiply हो रही है, मेरे पास आरे 20 plus 6, multiply by 20 plus 6, तो इसको मैं कैसे करूँगा further, इसको further करेंगे, as इस पूरे ब्राकेट को, इस पूरे ब्राकेट से multiply करने है, class 7 में हम ये चीज सीख चूपी है, कैसे करेंगे, 20 multiply by 20 plus 6, plus 6 multiply by 20 plus 6, मेरे पास आजाएगा, 20 into 20, that is 400, 20 into 6, that is 120, 20 into 6, that is 120, 6 into 6, that is 36, अगर add करूँ, तो मेरे पास क्या आ रहा है, मेरे पास आ रहा है, 676, 676, तो ये मैंने square निकाल लिया, 26 का, लेकिन बिना multiplication करें, अब कहीं बार question में हमें ये clause दे दिया जाता है, जैसे आप अपनी exercise से just पहले कि अगर examples देखेंगे, example 1, 2 देखेंगे, तो उनमें आपको ऐसे question दिख रहेंगे, जहां पर आपको square निकालनों कह रहे हैं, लेकिन बिना multiplication के, तो हमने वही किया, square निकाला है, लेकिन बिना multiplication के, ट्रिक क्या थी, ट्रिक ये थी, तहा 26 को, मैंने लिख दिया, 20 plus 6, कोई भी number हो, तो उसके nearest 10, उससे जो just पहले nearest 10 आएगा, मैं उसके form में लिख सकता हूँ, जैसे 26 को लिख दिया, 20 plus 6, अब ऐसे ही, अगर मैं second exercise के first question एक part लूँ, जैसे कि उसके अंदर है, मुझे 71 का square निकालना है, किसका निकालना है, मेरे को निकालना है, 71 का square, तो क्या मैं 71 को, 70 plus 1 whole square लिख सकता हूँ, मैंने कह लिख दिया, 71 को लिख दिया, 70 plus 1 whole square, इसी तरीके से अगर मेरे पास आजे, मैं को 35 का square nिकालना है, तो मैं उसको लिख सकता हूँ, 30 plus 5 whole square, अगर मेरे पास आजे, 32 का square निकालना है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ 30 plus 2 whole square, अगर मेरे पास आ जाए 83 ka whole square निकालना है, तो वो मैं लिख सकता हूँ 80 plus 3 whole square, वैसे अगर मेरे पास है 71 का square निकालना है, मैं इसको लिख सकता हूँ 70 plus 1 whole square, मतलब कि मेरा 70 plus 1, 70 plus 1 से multiply हो रहे हैं, अगर दो brackets है, multiply हो रहे हैं, 7 है मैं इस क्या सिखा था, 70 multiply by 70 plus 1, plus 1 multiply by 70 plus 1, मेरे पास क्या आजएगा, 70 into 70, that is 4970 into 1, that is plus 70, again plus 70 plus 1, कैसे आया, 70 into 1 is 70 and 1 into 1 is 1, तो मेरे पास आजएगा, 4900 plus 70 plus 70 plus 1, क्या result होगा, मेरे पास आजएगा, 4900 plus 70 plus 70 is 140 and 140 plus 1 is 141, result आजएगा, 1, 4, 9 plus 1, 10, the result is 5041, 5041, I hope अगर आपको कोशिन आजएगा, that आपको square निकालने लेकिन मैं ना multiply करें, तो आप आराम से कर लेंगे, मैंने कुछ samples भी आपको दिखा दिये हैं, that अगर 35 आजएगा, मैंने 30 plus 5, अगर उसकी जगा हमार पास 32 आजएगा, मैंने 30 plus 2, 83 आजएगा, मैंने 80 plus 3 whole square, क्या trick थी? trick बहुत सेंपल थी, जो भी नंबर होगा, उसके nearest 10, nearest 10 मतला 83 से nearest 10 कौन सा है? 80's, जो से जस्ट पहले आ रहा है, 32 में nearest कौन सा है? 30, 35 में मैंने लिया है 30 plus 5, अब यहाँ पे मेरे पास अगर 87 आ जाता, तो मेरे option होता है, मेरे पास होता है जात मेरे उसको 80 plus 7 लिखो 87 को, या 90 minus 3 लिखो, मैं हमेशा प्लस में लेने का प्रेफर करूँगा, 80 plus 11 लेने का प्रेफर करूँगा, क्यूं? 80 plus 7 क्यूं और 90 minus 3 क्यूं ने, बिकॉज जब भी प्लस ले रहा हूं, तो मेरे काल्कुलेशन थोड़ी easy हो जाती है, आयो, ये concept आपको समझ आया होगा, इसके बाद आप काफी easily इस चीज़ को अराम से कर सकते हैं, अब अगले topic पर चलते हैं, अब अगले topic पर चलते हैं, अगला topic क्या कह रहा है, अगला topic है मेरे पास Pythagorean triplet, अब Pythagorean triplet मेरा Pythagoras theorem से लिटेड है, पहले एक बर वो रिवाइस करते हैं, Pythagoras theorem कहता था, एक triangle की एक ऐसी side होगी, एक ऐसा triangle जिसमें 90 degree है, उसके एक ऐसी side होगी जिसको मैं hypotenuse कहूंगा, जिसमें hypotenuse का square will be equal to the sum of the other two sides, अगर मेरे पास एक triangle आजाए, जिसमें एक angle 90 degree होगा, तो 9 degree के just opposite side को मैं hypotenuse कहूंगा, तो मेरे hypotenuse का square, मेरे hypotenuse का square will be equal to जो बाकी दुनों sides है, उनके square का sum, अगर मैं उनको square कर दूँ और plus कर दूँ, तो उनका sum मेरे hypotenuse के square के equal होगा, ये थी मेरी Pythagoras theorem, जो हम class 7 में सीख चुके हैं, पढ़ चुके हैं, उसी से related है Pythagorean triplet, Pythagorean triplet मेरे पास क्या है, Pythagorean triplet कहता है तक मेरे पास ऐसे 3 numbers हो सकते हैं, जिसमें 1 number का square, बाकी 2 numbers के square के sum के equal होगा, मैं इन 3 numbers को represent कैसे करता हूँ, मैं इन 3 numbers को represent करता हूँ as 2m, m square minus 1 and m square plus 1, मेरे पास 3 numbers के इस form में होते हैं, 2m, m square minus 1 and m square plus 1, एक बार फिर से समझा लेता हूँ, Pythagorean triplet क्या है, Pythagorean triplet कहता है तक मेरे पास ऐसे 3 numbers का combination हो सकता है, जहांपे मेरा एक number का square बाकी 2 number के square के sum के, मतलब कि अगर बाकी 2 numbers का square करतो और फिर उनको add करूँ, तो add करके मेरे को पहले number के square जितना value आ जाएगी, अब इस पूरे case में हमेशा जो सबसे बड़ा number होगा वो होगा m square plus 1, और उसो यह Pythagorean triplet में मैंने m ले रहा है, we need to keep in mind that m तीनों में से एक भी number नहीं है, I repeat मैंने क्या बोला, मैंने बोला that m, यहांपे मैं जो ले रहा हूँ 2m, m square minus 1, m square plus 1, यहांपे मैं डिजिट ले रहा हूँ, यहांपे एक variable ले रहा हूँ अभी के लिए m, तो असलिमें जो m होगा वो पूरे triplet का पार्ट नहीं होगा, मैं की कुछ भी value हो सकती है, m की कोई भी value हो सकती है, for any natural number which is greater than 1, तो कोई भी ऐसा natural number, जिसकी value 1 से जादा है, वो m हो सकता है, और मैं m के through ही, अपने python word and triplet निकाल सकती हूँ, जिसमें एक number है 2m, एक number है m square minus 1, एक number है m square plus 1, जहां पे यह देखा जाएगा था, m square plus 1, will be the highest, will be the greatest number, और इसी number के square, मतलब की, m square plus 1, all square, will be equal to, 2m whole square, plus m square, minus 1 whole square, अब यह कहीं न कहीं, मेरे को pythagoras theorem जैसी लग रही है, इसलिए इस पूरे concept का नाम, pythagoras triplet है, ऐसे तीन number, जहां पे एक number का square, बाकि दो number के square के sum के equal होगा, सो मेरे पास, I repeat, number का form होता है 2m, m square minus 1 and m square plus 1, जहां पे m square plus 1, हमेशा highest number होगा, इसी number के square, बाकि दो number के square के, अगर उनको add कर दे, उनका sum निकाले, उसके equal होगा, अब एक example करते हैं, उसके through अरांच से समझते हैं, मैं कहरूँ, मेरे pythagoras triplet में से एक digit, pythagoras triplet में से एक digit है, मेरा 6, मुझे बाकि दो numbers निकालने हैं, अब बच्चे में बर गलती ही कर जाते हैं, तक इसको वो M ले लेते हैं, गलत, क्यों गलत, because ocean कह रहा है, 6 is not equal to M, 6 is not equal to M, 6 मेरा इन तीनों में से एक है, वो pythagoras triplet में से एक number है, वो या तो 2M हो सकता है, या तो M square minus 1, या M square plus 1 हो सकता है, अब मुझे squares पता है, मुझे पता है 1 का square, 1, 2 का 4, 3 का 9, 4 का 16, तो कोई भी square में plus 1, minus 1 करके, 6 नहीं आ सकता, तो बहुत normal से step चलते हैं, बहुत normal से करते हैं, मैं 6 को equate करता हूं, अपने 2M के equal, 6 is equal to 2M, मैं 6 को, M square minus 1 या, M square plus 1 क्यों नहीं ले रहा, वेकॉस मुझे पता है, इसको plus 1 या, minus 1 करके, कोई भी square digit नहीं आ सकता, इसे लिए मैंने 6 को, 2M के equal लिए, अब इसके थुरू, मैं M की value निकाल सकता हूं, M is equal to 6 divided by 2, that will be 3, 3, so M is equal to 3, 6, 8, and 10, are my Pythagorean triplet, मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, that 6, 8, and 10, are my Pythagorean triplet, I hope, यह concept समझ आया, इसी के basis पे, 2 और questions करते हैं, जहां पे मुझे, अपने Pythagorean triplet में से, किसी एक की value दी होती है, अब अगला question देखते हैं, अगला question के कहार है, find a Pythagorean triplet, whose one member is 12, मुझे एक ऐसा, Pythagorean triplet निकालना है, जिसका एक member है 12, I repeat, Pythagorean triplet क्या होता है, मेरे पास, तीन natural numbers आ जाते हैं, जिनमें एक number का square, बाकी दो numbers के square के sum के equal होता है, So, यहां पे मेरे पास, जो Pythagorean triplet है, मैं उसको किस form में लिख सकता हूं, मैं उसको लिख सकता हूं, 2m, m square minus 1, and m square plus 1, और generally देखा गया है, that m square plus 1 ही, मेरा highest या फिर greatest number होता है, So, 12 हो के रहे हैं, इन तीनों में से, कोई एक number है, मैं clearly दिसकता हूं, that अगर मैं 12 में, 1 minus या 1 plus कर दूंगा, तो मेरे पास कोई भी square digit नहीं आ रहा है, तो ना तो यह m square minus 1 है, और ना ही m square plus 1, अब लेते हैं, 2m के एकवल, So, अगर मैं 12 को ले लूं, 2m के एकवल, तो मेरे पास m की value क्या आ गई, मेरे पास m की value आ गई, 12 divided by 2, that makes it 6, m आ गया 6, अब I'll repeat, मेरा पाइचो कोई भी number 6 नहीं है, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ, m की value आई है 6, जिसके त्रूम में, m square minus 1 और m square plus 1 निकाल सकता हूं, ठ्राय करके देखते हैं, m square minus 1 क्या है, So, m square minus 1 अगर निकालना है, that will be 6, whole square minus 1, that is 36 minus 1, that comes out to be 35, अगर मुझे m square plus 1 निकालना है, that will be 6, whole square plus 1, that is 36, plus 1, which comes out to be 37, अगर आप चाहें, तो आप इसको verify कर देख सकते हैं, आपके पास result, कुछ ऐसे आएगे, जब आप 37 को whole square करेंगे, that will be equal to 35 whole square, plus 12 whole square, I repeat, क्या होगा, अगर आप इसको verify करेंगे, 35 square plus 12 square, will be equal to 37 square, यही आएगा, तो मेरे पास Pythogoran triplet क्या आगया, मेरे पास Pythogoran triplet आगया, 37, 35, and 12, जिसमें से 12, मुझे पहले से दिया हुआ था, अब अगला कोशन देखते हैं, अगला कोशन आप छोटा सा twist है, और बड़ा interesting twist है, देखते हैं अगला कोशन क्या है, अगला कोशन क्या है, अगला कोशन क्या रहा है, find a Pythogoran triplet whose smallest number is 8, अब मेरे पास Pythogoran triplet में से एक number है 8, जो उस पूरे triplet का smallest number है, यही यहाँ पे twist है, तो अगर मैं अपने triplet के form लिख हूँ, मेरे पास triplet किस form में होता है, मेरे पास होता है, 2m, m square minus 1, and m square plus 1, तीनों नंबर का form होता है, 2m, m square minus 1, and m square plus 1, so 8 मेरे किस के value हो सकती है, 8 मेरे 2m की भी value हो सकती है, और 8 मेरे m square minus 1 की भी value हो सकती है, क्यों? क्योंकि मुझे पता है, that 8 के आग सपास क्या एक square number आ रहा है, 8 के, मैं अगर मैं 1 plus कर दूंगा, तो मेरे पास आता है 9, जो 3 का square है, so I can take 8 as equal to 2m also, and 8 as equal to m square minus 1 also, अभी तक हम 2m लेते आये थे, अब हम लेते हैं, m square minus 1 के equal, so if 8 is equal to m square minus 1, so it will be 8 plus 1 which will be equal to m square, so 9 is equal to m square, और m की मेरे पास value आ गए 3, अगर m की value आ गए 3, तो मेरा 2m और m square plus 1 क्या हो जाएगा, मेरे पास, then 2m is equal to 2 into 3 which is 6, अब मैं से पेले m square plus 1 निकालू, मेरे पास 2m की value क्या आ गए, मेरे पास 2m की value आ गए 6, लेकिन मुझे question क्या कह रहा था, मुझे question कह रहा था, that पूरे triplet का smallest number है 8, लेकिन यहाँ पे तो मेरे पास आ गए 6, जो 8 से भी छोटा है, so 8 can't be equal to m square minus 1, 8 m square minus 1 के equal नहीं हो रहा, because उस case में मेरे triplet का एक part आ रहा है 6, जो 8 से भी जादा छोटा है, इसलिए मैं उसको नहीं लूँगा, so मैं 8 को किसके equal लूँगा, मैं 8 को लूँगा अपने 2m के equal, अब मेरे पास m की value आ गए 8 divided by 2, that is 4, so m comes out to be 4 of m square minus 1, or m square plus 1 के लूँगा, then m square minus 1 is equal to 4 whole square minus 1, that is 16 minus 1, which comes out to be 15, so m square minus 1 is 15, अब अगर m square plus 1 की बात करें, that is 4 whole square plus 1, 16 plus 1 that gives me 17, so इस बार मेरा पाइचोगोर इंट्रेपलेट क्या आ है, जिसमें सबसे छोटा नंबर है, 8, मेरे पास पाइचोगोर इंट्रेपलेट आ गया, 17, 15 and 8, मेरे पास आ गया, 17, 15 and 8, I hope आपको ये clear होगा, इसी के साथ हम अराम से second exercise पूर ही complete कह सकते हैं, 5 whole triplet क्या होता है, वो ही इस वीडियो का main part है, 5 whole triplet कहता है, that मेरे पास ऐसे 3 numbers हो सकते हैं, जिसमें किसी भी 2 numbers का square का sum, तीसरे number के equal होगा, और मैं उनको 2m, m square minus 1 and m square plus 1 के form में लिख सकता हूँ, I hope आपको ये सब clear है, thank you for most of videos, please subscribe to our channel,